हलो दोस्तो आज की हमारी मूवी है दस सेंड जो एक बहुत इंटरेस्टिंग मूवी है जहाँ पर कुछ लोग समंदर के किनारे पार्टी बना रहे थे लेकिन उनका साथ में जो होने वाला था वो उन्होंने कभी सोचा भी नहीं था तो वीडियो शुरू होने से पहले हम मू समंदर के किनारे यानि की बीच पर पार्टी कर रहे हैं और यहां पर सब कुछ चल रहा है जैसे कि अल्कोहल ड्रक्स वग्यरा वग्यरा और फिर मीच सबी लोगों के सेलफ़ोंस लेकर उन्हें एक बेग में डालकर कार की डिक्की में डाल देता है कि ताकि कोई भी एक अजीब से बड़ी सी बॉल को समंदर के किनारे से उठाकर ले आया है जिसके बाद में यहां पर फिर से पार्टी एनिमल्स अपने पार्टी में बिजी हो चुके थे गिलबर्ट को पार्टी के दोरान बहुत ज्यादा चड़ गई थी और इसलिए उसके फ्रेंड्स उस अपनी कार में थे माडशा रात को इतनी जब्ड़ा नश्मे थी कि उसे पता ही नहीं था कि उसके कपले कहा पर है और वह बीना टॉप के ही एक टेबल पर लेटी हुई थी गिलबर्ट जोकि रात को बहुत ज़दा नश्मे था उसे किसी ने एक कछले के डब्बे में डाल और गिल्बर्ट अभी भी सो रहा था फिर केली नोटिस करती है कि एक परिंदा जैसे रेत पर उतरता है वो रेत में फसता जाता है और ये रेत उसे अपने अंदर समा लेती है मारशा की अब नींद खुल चुकी थी और उसके बाड़ी पर टॉप नहीं था और उसे अपना टॉप रेत पर पड़ावा नजर आता है और वो उसे बस उटाने ही जा रही थी कि तबी केली मारशा को वान करती है कि रेत में कुछ गड़बढ़ है वहापर कदम न रखे लेकिन अब बहुत ज़्यादा देर हो चुकी थी मारशा का पे रेत में फस गया था जिसे वो निकाली नहीं पा रही थी सबी लोगों को ये एक मज़ाख लग रहाता कि मारशा मज़ाख कर रही होगी और फिर वेंस उसके नजदिक जाने की कोशिश में खुदी रेत पर पे रख देता है और वो भी वहाँ पर फस्ता चला जाता है वेंस मूग के बल रेत पर पड़ा हुआ था और रेत में से कुछ अज़िब बाहर आ रहा था जो कि वेंस को जकर लेता है और फिर वो धीरे धेरे उसके चेरे को रेत में खीश लेता है और वो खुदी पूरा के पूरा रेत में धस गया था जैसे की रेत में उसे निगल ल फिर केली रेट पर अपना हाथ ले जाकर देखती है और वो नोटिस करती है कि रेट से कुछ अजीब सा बालो जिसा बाहर आ रहा था अब गिलबर्ट की भी निंद खुल गई थी जो कि एक कच्रे के डबे में बन था उससे भी नहीं समझ आ रहा था कि यहाँ पर क्या हो रहा है और वो भी बाहर आने के कोशिश में था लेकिन सबी उसे ऐसा करने से रोक देते हैं और गिलबर्ट की तरह सबी अपने अपने जगा फसे हुए थे केली और मीच आपस में बात करते हैं कि ऐसा क्या हुआ कि ये रेट इतनी जादा खतरनाक हो गई चुकि रात को ये सबी रेट पर थे और सुबा ये रेट इतनी खतरनाक हो गई बीच पर बहुती तेस दूप पड़ रही थी और केली को एक संस्क्रिन मिलता है जिसे वो चंदा को दे देती है ताकि उन लोगों की स्किन सूरज से बची रहे जिसके बाद सबी को ही एकसास होता है कि यहाँ पर जितने भी लोग मुझूद थे वो मार्शा और वेंस की ही तरह रेट के द्वारा मारे गए होंगे और गिलबट ये नोटिस करता है कि जिससे वो बॉल समझकर रात को लेकर आया था वो असल में एक बड़ी सी अजिब चीज थी और वो टूटे हुई थी केली ये समझ जाती है कि ये शायद एक अंड़ा है जो किसी जीव का था और ये जीव अब रेट की नीचे है जो कि लोगों को खा रहा है और अगर ये जीव सिर्फ एक दिन में इतना बड़ा हो गया तो ना जाने कितनी जल्दी है बढ़ेगा फिर केली एक होट डूग को रेट पर फेकती है और वो जड़ से रेट में समा गया था फिर मिच इस होट डूग को दूसरी और फेकता है ताकि वो जान सके कि ये जीव कितनी दूर तक फेला हुआ है लेकिन ये जीव अभी छोटा था और ज्यादा दूर तक नहीं जा सकता था लेकिन समझ से ये थी कि ये सब इस रेट के पर केसे जाए फिर जोनस अपना दिमाग लगा कर दो सर्फबोर्ड को एक साथ रेट पर रखके आगे बढ़ने की सोच रहा था और वो लगबख ऐसा करने में काम्याब हो ही रहा था लेकिन उस रेट में सर्फबोर्ड फिसल रहा था जिससे कि जोना रेट पर गिरते गिरते बचता है लेकिन रेट के अंदर से वो टेंटेकल्स जोना की बाड़ी को टच कर लेते हैं जिससे कि उसके पेट पर घाव हो गए थे जोनस को कुछ नहीं हुआ था लेकिन उसके पेट के घाव बहुत ज़्यादा दर्दे दे रहे थे क्योंकि उन टेंटिकल्स में जहर था लेकिन जोनस सबके लिए कोड निकलाने में काम्याब हुआ था वो सबी की ओर ड्रिंक को फेकता है लेकिन उसके खुद के पेट में घाव फूट रहे थे और धीरे-धीरे रेत के अंदर का जीव और ताकतवर हो रहा था वो इतने ज़्यादा ताकतवर हो गया था कि उसने कार के टायर से ब्लास्ट कर दिये थे कि ताकि कोई भी यहां से भाग न पाए फिर हम देखते हैं कि जैसे तेसर रोनी कार के बंपर तक पहुचने में कामयाब हो गई थी लेकिन कुछ पकड़ने का ना होने के कारण वो उसे खुल नहीं पा रहे थे केली और मिच रोनी को पकड़ने के लिए एक स्टिक देते हैं ताकि वो बंपर खुलने में कामया हो पाए लेकिन वो सड़नली फिसल जाती है और वहां तक नहीं पहुच पाती और रोनी का हाथ ही बंपर में फस जाता है फिर पास से एक पलिस ऑफिसर पेटो लिंग के लिए निकल रहता है जिससे सब भी आवाज लगा कर बुलाते हैं और सारी चीज़े बताते हैं लेकिन वो ऑफिसर इन सबी के बातों को नहीं मानता और वो कहता है कि शायद उन्होंने रात को जादा ड्रक्स ले लिए वो ऑफिसर रेट पर उतर कर आराम से चल डाता और उससे कुछ नहीं हुआ क्योंकि उसने बड़े बड़े बूट्स पहन रखे थे फिर तबी उस पलिस ओफिसर के जेप से उसके कार के चाबी रेट पर गिरती है और उसका हाथ रेट के चपेट में आ गया था वो उससे बचने के लिए रेट पर पेपर स्प्रे करता है लेकिन उसका हाथ ती रेट खा गई थी और धीरे वो भी रेट में समा चुका था वो अब नहीं बचेंगे लेकिन केली सबका होसला बढ़ा कर उनके पास पूछती है और उसे पहले रोनी का हाथ कार के बंपर से बाहर निकालती है और गिलबर्ट को बाहर आने को भी कहती है गिलबर्ट कचरे के डब्बे में काफी देर से फसा हुआ था और अब उसकी हालत बहुत ज़्यादा खराब हो रही थी सभी गल्स जैसे तेसे जोनस के पास पहुचती है लेकिन रोनी रेत पर फिसल जाती है और उसे भी रेत गयाब कर देती है फिर चंदा अपने दोनों पेरों में टावल को बान लेती है और रेत पर भाग कर उस पुलिस ऑफिसर के कार तक पहुचती है और यहाँ पर हम देखते हैं कि गिल्बर्ट को कचरे के डब्बे में से ही वो रेत अपना शिकार बना लेती है और जो भी रेत के पीछे था वो अब धिरे धिरे बड़ा हो रहा था फिर जैसे तेसे शाम ढलती है और बचे हुए थे बस चंदा काईली और जोनस चंदा को पुलिस ऑफिसर के कार से एक राफ्ट मिलता है जिसमें आटोमेटिक हवा भर जाती है और वो केली और जोनस को उसमें बिठा कर कार में घुलवा लेती है यह सभी लोग यहाँ पर रेत से निकलनी वाले थे कि एक बड़ा सा चमकेला जीव बाहर आता है जो सबी कार में रात बिताते हैं और सुबह उसके पास एक सरफर आखर उन्हें जगाता है वे सबी जमीन पर अपना कदम रखते हैं और अप सब कुछ सेफ था लेकिन जोनस उस जीव के जहर के कारण नहीं बच पाया था और मूवी के लास्ट सीन में हम बड़ी से जेली फिश को देखते हैं जो कि पानी के रास्ते किसी और बीच की तरफ बढ़ रही थी और इसी के साथ यह मूवी यह पर खत्म हो जाती है तो दोस्तों मूवी में कुछ हुआ यह कि कुछ यंग्स्टरस एक प्रीच पर पार्टी बनाने गए थे जो कि बहुत दूर दराज में था य प्री अंडा एक मौनस्टर जेली फिश का था और जेली फिश तो ऐसे खतरनाक होती है यह जेली फिश का बच्चा दूप से बचने के लिए रेत के नीचे चिप गया था लेकिन यह रेत को चूने वाले सबी लोगों को एक एक करके खा गया था जो लग रेत पर नहीं थे बस वही बचे थे और फिर रात होने पर यह मौनस्टर सब के सामने आया और कैली ने इससे घाल कर दिया जिससे की वापस समंदर में चला गया और अगर एक दिन का जेली फिश इतना जादा खतरनाक था तो उसकी मा कितने जादा खतरनाक होगी खेर दोस्तों यह था आज का वीडियो किसा लगा आपको कमेंट में जरू बताना और वीडियो पसंद आयो तो लाइक जरू करें और अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लिजेगा